दोस्तों अपनी दमदार आक्टिंग से लोकों को एंटर्टेन करने के बाद अब नुपुर अलंकार जिन्दगी के अलग पत पर चली गई है जिहां अलग रास्ते उन्होंने अक्तियार कर लिया है उन्होंने आली शान लाइफ को छोड़ कर सन्यास ले लिया है इस बैरागी जीवन को जीने के हर तोर तरीके नुपुर अब अपना रही है एक सन्यासी के लिए भिक्षा का काफी जादा महतु होता है तभी तो नुपुर भी भिक्षातन मांगने निकल पड़ी है नुपुर अलंकार ने इंस्टेग्राम पर नया वीडियो भी शेयर किया है जिसमें वो सडकों पर लोगों से भिक्षा मांग रही है नुपुर बताती है कि अभी तक उन्हें 6 लोगों से भिक्षा मिली है नुपुर को भिक्षा में क्या क्या मिला है ये भी वो अपने फैंस के साथ साज़ा करती है आपको बता दे नुपुर को 11 लोगों से भिक्षा मांगन दिन की पहली बिना चीनी की चाय उन्हें एक सन्यासी ने दी नुपुर एक कटोरे में भिक्षा मांग रही हैं उन्हें कुछ रुपए मिले हुए हैं जो साफ तोर पर दिखाये जा सकते हैं खाने की चीजे भी नुपुर को मिली हैं जिसमें उन्हें अपनी पहली बिक्षा में मिले पैसो को दखाया है तस्वीर में एक चाय का कप रखा हुआ है साथ में एक बड़ा सा कटोरा है जिसमें 21 रुपए रखे हुए हैं इस पोस्ट के कैप्शन में नुपुर ने लिखा है कि पहली बिक्षा नुपुर की फैंस ये देखकर खुश हैं कि जैसे ही वो जिन्दगी जीना चाहती हैं वैसे ही जी रही है नुपुर सन्यासी जीवन को जीना चाहती है पर उन्होंने फैंस संग कनेक्शन बिलकुल नहीं तोड़ा है नुपुर सोचल मीडिया पर अपडेट देती रहती हैं कि अब वो आगी क्या करने वाली है दरसल नुपुर ने 27 साल तक काम करने के बाद बॉलीवूड इंडस्टी यानी टीवी इंडस्टी को अलविदा कह दिया नुपुर के इस फैसले ने फैंस को भी काफी ज़ाधा हैरान कर दिया वैसे आपको याद होगा नुपुर अलंकार कई टीवी शोज का हिस्सा रही है इनमें से सीरियल शक्तिमान, राजा जी, दिया और बाती, हम जैसे शोल शामिल है टीवी शोज ही नहीं, फिल्मों में भी नुपुर अलंकार ने काम किया था, नुपुर ने अपने पती साथ ससुर्की रजामंदी के बाद सन्यासी जीवन को अपना लिया है अपनी लैविश लाइफ को छोड़कर नुपुर अब साधी जंदगी बिता रही है आपको क्यासा लगा अक्ट्रिस का ये नया आउतार और वो भिक्षा मांग रही है इस पर आपकी राएग क्या है कमेंट करके ज़रूर बताएगा मैं थी आपके साथ साइम और आप देख रहे थे बॉलिवुड ब्रेक